Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, SA1 student exams के लिए सभी प्रिपेयर हो रहे हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज है कि क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए। तो मैं आपके लिए आज सैम्पल पेपर अपलोड कर रहा हूँ। इसके बाद एक और सैम्पल पेपर अपलोड करूँगा और SA1 का, और दो पेपर अच्छी तरह प्रिपेयर हो जाइए। इसके अंदर भी मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिक कराऊंगा, वो अच्छी तरह याद कीजिए। और देखिए कौन से सेक्शन में आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो, अगर आंसर्स याद नहीं भी करेंगे तो क्योंकि अच्छे मार्क्स ला सकते हो। जनरल टॉपिक्स होते हैं, वो कौन से कौन से रहे रहते हैं। मेरे साथ आप चलिए इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा कहाँ पर कहाँ पर कितने सेक्शन के कैसे मार्क्स होंगे। और विदाउट पढ़े भी आप थोड़ा अगर समझेंगे, थोड़ा ध्यान लगाएंगे तो अच्छे मार्क्स ला सकते हो। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप नए हो इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर दिया गया है सेकंड लैंग्वेज तेलुगु 9th class, यहाँ पर दे दिया है कि समेटिव असेसमेंट। तो ये थोड़ी नई रीडर है, मैं इसके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी अपलोड करूंगा रीडर से। यहाँ पर आपको 60 मार्क्स का पेपर होगा और 20 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव होगा, 60 मार्क्स का आपको सब्जेक्टिव होगा। पार्ट ए पार्ट बी रहेगा। 3 आवर्स 15 मिनट्स का पेपर रहेगा पूरा पेपर, जिसके अंदर 2 आवर्स 45 मिनट्स सब्जेक्टिव के दिए जाएंगे और 30 मिनट्स आपको ऑब्जेक्टिव के दिए जाएंगे। तो ये सारे इंस्ट्रक्शन होंगे। चलिए अब यहाँ से ये 20 मार्क्स आप आसानी से ला सकते हो बिना कोई आंसर पढ़े हुए, बिना कोई बुक के भी, जस्ट अगर आप समझेंगे तो किस तरह। देखिए यहाँ पर एक पैराग्राफ देगा, ये पैराग्राफ नहीं, ये आलमपुरम लेसन का है, ये पैराग्राफ नहीं इस तरह का देगा, मैं अपलोड करूंगा। ये पैराग्राफ देगा, उसके क्वेश्चंस देगा, उसके आंसर्स इसके अंदर से ढूंढ कर आपको लिखना है। इसके ट्रिक भी मैं समझाऊंगा आगे। जस्ट अब मैं सैम्पल पेपर बतला रहा हूं आपको, इसलिए इसके अंदर कोई आंसर्स हो तो मैं आपको बतलाऊंगा। यहाँ से 5 मार्क्स आपको आराम से ला सकते हो। यहाँ से ये पढ़कर इसके अंदर के क्वेश्चंस के आंसर्स आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पर देगा एक पोएम देगा, ये पोएम अच्छी तरह याद कर लीजिए। एक पोएम के 5 मार्क्स होंगे या ए, दोनों में से एक आपको लिखना है। आप चॉइस है आपके पास, एक पोएम या दो पोएम। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर आपको एक पोएम पढ़ना है, उसके फिलअप्स लिखना है। बहुत आसान है, 10 मार्क्स आराम से, 20 मार्क्स आराम से आपको मिल रहे हैं। ये अंधाकारी, देखिए अंधाकारी नादर इंचे, अंधाकारी अरुंधति, मतलब पूरा कंप्लीट सेंटेंस इसमें या ये रहेगा या पैराग्राफ भी रहेगा तो आपको कंप्लीट सेंटेंस मिल जाएगा। बीच में जो मिस है वो लिखना है। देखिए गौरव अम्बो भेद अम्बो, देखिए गौरव अम्बो भेद अम्बो कलुकुंडा, यहाँ पे कलुकुंडा, मतलब इसके अंदर कोई मेहनत करने की या याद करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ जो मिस है वही आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, अब यहाँ से आपको क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे। अब ये याद करना है, ये याद कीजिए, మానసిక ప్రశాంతత కోసం ఏమి చేయాలి, हम पीसफुल के लिए क्या करना चाहिए, దాన ధర్మాలు ఎన్ని రకాలుగా చేయవచ్చు, हम चैरिटी कितने तरीके से कर सकते हैं, ఐకమత్యమే మహాబలం అంటే ఏమర్థమైంది, तीन अच्छी तरह याद कीजिए। अभी तीन भी इंपॉर्टेंट है। यूनिटी में हम, यूनिटी ही बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, ये आपको क्या समझ में, तीन अच्छी तरह याद कीजिए। ये थर्टी टू मार्क्स का रहेगा, फोर्टी मार्क्स का रहेगा, थर्टी टू मार्क्स के आपको रीडर से रहेंगे और एट मार्क्स का जनरल रहेगा। अगर ये थर्टी टू मार्क्स आप रीडर से एक आध जितने याद है लिखेंगे, इसको अगर आप नहीं लिख पाते भी हैं तो जनरल में आप लाएंगे, जैसा मैंने बताया ये, और उसी तरह यहाँ पर पैराग्राफ में आप ला सकते हो। तो यहाँ पर देखिए एट मार्क्स के टू लिखना है, थ्री दिए जाएंगे आपको यहाँ पर, सॉरी टोटल फोर दिए जाएंगे, फोर में से आपको किसी दो लिखना है। तो यहाँ पर మనిషి మారాలి గేయం సారాంశం సొంత ये एक अच्छी तरह याद कीजिए। బతుకమ్మ పండుగ ये आपको ज़रूरत नहीं है भी नहीं है। చిత్రగ్రీవుడు మంచి నాయకుడు ये भी याद कीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। चित्रग्रीవుడు अच्छा लीडर है, इसके लिए మిత్రులుగా పావురాలు ఆపద నుంచి ఎట్లా రక్షించడం, अपने दोस्तों को उस जो कबूतर थे पिजॉन्स थे उनको उस मुसीबत से कैसा बनाया। उसके बाद ये याद कीजिए, ए के भी याद कर सकते हैं आप, ये याद कीजिए लॉन्ग में, मैं वैसे आपको लॉन्ग दूंगा ये तो ये एट एट मार्क्स दे सकते हैं। अब ये जनरल टॉपिक रहेगा आपको, क्या रहेगा देखिए, మీకు తెలిసిన ఒక దాత గురించి రాయండి, आपको मालूम रहे सो एक चैरिटी देने वाले के बारे में एक इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरह याद कीजिए। ఇటీవల మీరు జరుపుకున్న పండుగ విశేషాలు మిత్రులు ये भी एक याद कीजिए। अभी जो आप फेस्टिवल मनाए हैं उसके बारे में अपने फ्रेंड को एक लेटर लिखना है। ये పచ్చని చెట్లు ప్రగతికి మెట్లు, हरे भरे झाड़ नेचर के लिए खूबसूरती, इसके बारे में एक पोस्टर बनाना है। ये तीन भी याद कर लीजिए, ये एट मार्क्स आपको दे सकते हैं। देखिए ये अगर नहीं लिख पाए आप एट मार्क्स, ये twenty marks, twenty eight marks आप आसानी से लिख सकते हैं। ये ट्वेंटी मार्क्स का ऑब्जेक्टिव रहेगा। ये ऑब्जेक्टिव मैं सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा। तो पहले देखिए इसके अंदर क्या रहेंगे, यहाँ पर दिया गया है లోక కళ్యాణం యాగం, तो ए बी सी डी इसमें से चार में से जो सही है वो लिखना है। यागम का मतलब क्या है इसके अंदर, यज्ञमु। द्वेषम का मतलब क्या है यहाँ पर, పలుగలు రోజు, ये मीनिंग्स आएंगे। उसके बाद रहेंगे दो ओन सेंटेंसेस, ठीक है, दो ओन सेंटेंसेस रहेंगे। उसके बाद ये रहेगा व्याकरणम। व्याकरण का मतलब है वोकैबुलरी, मतलब ये है रमा, इसका नाउन पहचानना है, इसका प्रोनाउन कौन सा है पहचानना है इसमें से, इसमें समापक असमापक क्रिया कौन सा है, इसमें समापक कौन सा कौन सा है, సిరి పాట పాడుతుంది, ये प्रीपोजिशन लिखना है आपको कौन सा है, సిరికి పాట పాడడం అంటే చాలా ఇష్టం है, ये कौन सा सेंटेंस है पहचाना है। तो इस तरह आपको दिया जाएगा, यहाँ पर मिला के आपको लिखना है తల్లిదండ్రులు मेगा। तो इस तरह का आपका पेपर रिप्रेजेंटेशन रहेगा और अच्छी तरह आप लिख सकते हो। मैं आपको सारे सब्जेक्ट के अपलोड करूंगा, तब तक के लिए चैनल पे बने रहिए, इसी तरह देखते रहिए। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स को, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। Best of luck.